अस्सलामुअलैकुम। Karachi Style Chicken Biryani की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवरफुल ये बिरयानी बनकर तैयार होती है, आसानी से बनने वाली और बहुत ही टेस्टी बनती है ये। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, एकदम परफेक्ट चिकन बिर्यानी बनकर आपकी भी तैयार होगी। तो चलिए बनाते हैं चिकन बिर्यानी की रेसिपी। तो पतीली हमने गरम करने रख दी है, उसमें हम ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून तेल। तेल गरम होने के बाद साबुत गरम मसाले, जिसमें दो तेज़पत्ता, दो से तीन दालचीनी के टुकड़े, दो हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, दो से तीन लौंग और चार से पाँच काली मिर्च मैंने डाल दी है। उसके बाद हम इसमें दो medium size की प्याज ऐड कर देंगे और प्याज को हम यहाँ पर दो मिनट के लिए भून लेंगे। दो मिनट भूनने के बाद हम इसमें डाल देंगे चिकन। तो यहाँ पर ये 500 ग्राम मैंने चिकन ले लिया है, जिसे अच्छे से साफ़ करके वॉश कर लिया है। साथ में मसाले में एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, डेढ़ टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे और ये सारे मसाले को हम बहुत ही अच्छे से यहाँ पर मिक्स कर लेंगे। बस मसाले को हमने मिक्स करना है, इसी तरीके से हम सारे मसाले मिलाएंगे। तो चलिए मिक्स हो गए हैं मसाले। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे हंड्रेड ग्राम दही। तो ये दही भी मैंने ऐड कर दी है। साथ में दो हरी मिर्च भी इससे कटी हुई। ये तीन medium size के आलू लिए थे, जिसे मैंने दो टुकड़ों में कट कर लिया, आलू ऐड कर देंगे। एक टेबलस्पून डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया हम इसमें डाल देंगे। साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी, ताकि हमारा मसाला जो है ना वो नीचे लगे ना और बहुत अच्छे से ये सारी चीज़ें पक भी जाए। तो सभी चीज़ें हम अच्छे से यहाँ पर देखिए मिलाएंगे, क्योंकि अभी आलू चिकन गलना बाकी है। तो ये सारे मसाले हमने देखिए इस तरह से मिला देना है और ढक कर हम इसे रख देंगे बीस से पच्चीस मिनट तक लो फ्लेम पर, ताकि अच्छे से सारी चीज़ें पक जाए। जब तक हम चावलों को पका लेंगे तो यहाँ पर मैंने चावलों से दुगना पानी ले लिया है, उसमें साबुत गरम मसाले ऐड कर दिए हैं सारे। और साबुत गरम मसाले ऐड करने के बाद नमक हम डाल देंगे। नमक हमें चावल के हिसाब से थोड़ा सा ज़्यादा डालना है, क्योंकि पानी को हम निथारेंगे। साथ ही साथ मैंने इसमें हाफ टी स्पून देसी घी डाल दिया और ये मैंने डाल दिए है 500 ग्राम ही Basmati rice. मतलब जितना मैंने चिकन लिया था उतना मैंने राइस इसमें डाल दिया है। राइस को मैंने Basmati rice था तो मैंने 15 मिनट पहले से इसे भिगो कर रखा हुआ था। अब हम इसे हाई फ्लेम पर कुक कर लेंगे। इस तरह से देखिए ऑलमोस्ट 90% तक ये चावल कुक हो चुके हैं। तो इसका जो एक्स्ट्रा पानी है हम इसे निथार लेंगे और फिर हम इसे साइड में रख देंगे। तो ये देखिए पानी मैंने निथार लिया है और ये हमारे Basmati rice बिल्कुल तैयार है अब दम होने के लिए। ये देखिए एकदम खिले खिले राइस। तो चलिए देख लेते हैं चिकन को भी। तो यहाँ पर ये चिकन में देखिए इस तरह से पानी है, हल्का हल्का पानी है, लेकिन आलू और चिकन भी ऑलमोस्ट गल गया है। तो एक पहले मिक्स दे देंगे। यहाँ पर मैंने 25 मिनट तक लो फ्लेम पर पकाया है ताकि आलू और चिकन बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो। तो चलिए अब इसमें जाएगा हरी मिर्च। तो यहाँ पर मैंने तीन हरी मिर्च को पीस लिया था, वो हरी मिर्च पीसी हुई डालेंगे। साथ में ये एक टमाटर मैंने ले लिया है इस तरह से गोल गोल टुकड़ों में कटा हुआ, वो हम इस पर रख देंगे। साथ ही साथ आधा नींबू मैंने काट लिया है, उसे भी मैं रख दूंगी इसी तरीके से गोल गोल टुकड़ों में। मैंने देखिए पतले पतले इसके पीसेस कर दिए हैं, वो हम रख देंगे।
तो ये नींबू भी हमने रख दिया। उसके बाद हम इसमें डालेंगे दो टीस्पून इमली का पल्प। बहुत अच्छा टेस्ट आता है, ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो दो टीस्पून इमली का पल्प मैंने इसमें डाल दिया। उसके बाद थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया इसमें जाएगा। उसके साथ साथ इसमें हम ऐड करेंगे पुदीने के पत्ते। बिरयानी में पुदीने का पत्ते का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। उसके ऊपर हम डालेंगे थोड़ा सा jayfal powder और थोड़ा सा javitri powder, लगभग one four teaspoon, one four teaspoon जितना मैंने डाला है। और हाफ टी स्पून हम इसमें garam masala powder भी ऐड कर देंगे। साथ ही साथ नमक हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार। तो नमक भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है चिकन के हिसाब से मसाला जैसे हमारा बनेगा। और ढककर अब मैं यहाँ पर रख दूँगी पाँच मिनट के लिए। लो फ्लेम पर ही हमें रखना है। आप चाहे तो अगर ज़्यादा देर रखेंगे तो ये सारी चीज़ें अच्छे से गल जाएगी, मिक्स हो जाएगी, पर मैंने पाँच ही मिनट रखा है और बाकी का मैं मिलाने के बाद फिर इसे पका लूँगी। तो पाँच मिनट रखने के बाद अब हम इसे मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम फिर से इसे पकने देंगे थोड़ी सी देर, ताकि टमाटर भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए और सारे जो हमने मसाले डाले हैं उसका बहुत अच्छा सा टेस्ट आ जाए। तो ये देखिए सारी चीज़ें हमने मिला दी है। यहाँ पर थोड़ा सा पानी भी हम इसमें ऐड करेंगे, वरना मसाले हमारे नीचे लगने लगेंगे और जब हम चावलों को दम देंगे ना तब हमारी बिरयानी नीचे लग सकती है। इसके लिए पहले ही थोड़ा पानी डाल दीजिएगा। और फिर बस यहाँ पर पानी हमने डाला है तो इसलिए मैं इसे ढककर रख दी हुई तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर, और फिर हम इसे दम करेंगे। तो ये देखिए अब ये पक चुकी है। हल्का सा पानी आपको इस तरह से रहने ही देना है, इससे आपका जो मसाला है ना बिरयानी का वो नीचे लगेगा नहीं और चावल भी बिल्कुल आपके सही पकेंगे। ये देखिए अब ये सारी चीज़ें जैसे आप देख सकते हैं, चिकन है, टमाटो है, सब बटाटा है, सब अच्छे से गल चुका है। तो चलिए अब हम इसे दम कर लेते हैं। तो गैस की फ्लेम बंद करने के बाद थोड़े से पुदीने के पत्ते डाल देंगे, थोड़ी सी तली हुई प्याज मैंने पहले से ही फ्राई करके रखी थी तो वो तली हुई प्याज हम इस पर डाल देंगे। साथ ही साथ अब हमने जो राइस बॉईल कर दिए थे वो सारा राइस हम इसमें डाल देंगे। तो चलिए अच्छे से राइस को स्प्रेड कर लेते हैं। तो ये पूरा राइस देखिए मैंने इस तरह से डाल दिया है। अब ऊपर से जाएगा पुदीने का पत्ता। उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया भी, तली हुई प्याज, और उसके साथ साथ हम इसमें डाल देंगे वन फोर्थ ग्लास दूध। दूध ज़रूर ऐड कीजिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आएगा आपकी बिरयानी में और आपके राइस जो है ना वो बिल्कुल खिले खिले रहेंगे। और थोड़ा सा देसी घी, लगभग एक टीस्पून जितना देसी घी मैंने डाल दिया है। इसमें हमें कलर वगैरह बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना है, बस हमें ढक कर रख देना है। तो नीचे हम तवा रख लेंगे, उसके बाद पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर और दस मिनट के लिए मैंने रख दिया था लो फ्लेम पर। और ये हमारी बिरयानी बिल्कुल दम हो चुकी है। ये देखिए एकदम परफेक्ट बिरयानी बनकर तैयार हुई है। इसमें ना हमने केवड़ा एसेंस का इस्तेमाल किया है, ना हमने इसमें कलर का इस्तेमाल किया है, लेकिन इतनी खुशबूदार और ये जायकेदार बनती है ना बिरयानी कि आप बोलेंगे बिना इस्तेमाल किए भी इतनी टेस्टी बिरयानी कैसे बनी। तो आप भी ज़रूर इस तरह से Karachi Style Chicken Biryani की ये रेसिपी ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। देखिए एकदम परफेक्ट, नीचे बिल्कुल भी लगी नहीं है और एकदम परफेक्ट बनकर भी ये तैयार हुई है।
तो ज़रूर से एक बार आप ये बिरयानी की रेसिपी ट्राई कीजिएगा, आप सभी को बहुत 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 पसंद आएगी। तो ये देखिए हमने इसे निकाल लिया है, साथ में हम डाल देंगे इस पर थोड़ी सी तली हुई प्याज। नींबू मैंने रख दिया है आधा काट कर, साथ में आप रायता बना लीजिएगा। मैंने यहाँ पर रायता बनाकर साइड में रख दिया था तो मैंने यहाँ पर उसे रखा नहीं है वीडियो में। और ये हमारी बिरयानी बिल्कुल तैयार है। देखिए चिकन कितने अच्छे से गल गया है, मैं तोड़ के दिखा देती हूँ। और साथ ही साथ एकदम परफेक्ट सी ये चिकन बिरयानी हमारी तैयार हुई है। देखिए आलू भी एकदम गल चुका है, लेकिन अभी बहुत गर्म है, ये टूटेगा नहीं, आलू एकदम गर्म है। तो आप भी ज़रूर इस तरह से बनाइए यह बिरयानी। और आपको ये बिरयानी की रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसी ही रेसिपीज़ के लिए। Thanks for watching, have a good day.